हेलो फ्रेंट वाल्कम बैक तो आप चानल आर्किचरम लोक्स आई वोपके आप सारे के सार ठीक उमत चलिए स्टार्ट करते आज की राजबी स्टार्ट करते हैं आज हम बनाएंगे प्रोटीन से रिच ऐसी तेस्टी मज़ेदार सी मिठाई जो आपने पहले कभी न खाई हो अगर आप चाहित तो इसे आदा चमसगी डालके भीरोस्ट कर सकते हैं मैं ड्राइ रोस्ट किया है लैस्त को बिल्कुल धिमा कर लेंगे तो देखिए 2-3 मिंट में मखाना हमारा बिल्कुर रोस टोर चुका है तो इसको निकाल लेंगे इसका बना लेंगे हम पौडर मिक्सी में पीस कर तो देखिए इसको मैंने जार में डाल दिया है इसको फाइन सा पौडर बना लेंगे तो देखिए मखाने का पौडर मारा बन चुका है अब इसको एकटोरी में निकाल लेते हैं देखिए बिल्कुल फाइन पौडर बनके तयार हो चुका है तो यह मैंने 15-20 बदाम लिये हैं इनका भी हम पौडर बना लेंगे अब आप बदाम की जगह कद्दुकस की अवा नार और इस दूद को में लगातार चलाते हुए आधा कर लेना है इसमें मलाईया तो जल्दी गाड़ा हो जाएगा पांच मिन्ट में दूद हमारा गाड़ा हो जाता है अगर आपके पास मलाईय ना हो तो दूद में आप मिल्क पोडर आप सकते 2-3 बड़े चमच तो देखिए इस तरह से अमने इसे चलाते हुए गाड़ा कर लेना है गयास को मीडियम टू स्लो कर लेंगे जब तक दूद में वाल आए तब तक आप इसे लगातार चला लें वाल आने के बाद बीच बीच में एक दो बाद चला लें से तो देखिए दूद हमारा होल चुका है अब इस बना सकता है तो देखिए 5-6 मिंट के बाद दूद हमारा गाड़ा होने लगा है अब इसमें अमने डाल देनी है पचार से पांच चम्मत चीनी आप जैसे मखाना एक कटूर लेजर को चोता है बाग चीनी का में डाले क्योंकि हमारे ड्राइफूर्स में वैसे मिठा सोती है तो चीनी डाल का इसको मिला लेंगे ताकि चीनी तूद में अच्छे से मिल जाए अब चीनी हमारी गुल जाए कि तब हमने डाल देना है मखाना का पाउडर और गयास को बिल्कुल स्लो कर लेंगे तो अब देखे चीनी हमारी गुल चुकिए अब मिल में डाल देना मखाना पाउडर और इसके मिस कर लेंगे इसके बाहर डाल देने बादाम पाउडर कर लेंगे और इस पेस्ट को में तब तक पकाना तक यह जम्य की फॉम में ना आ जाए यह अपना आप कडाई चोड़ने लगा जब देखे बादाम को मिक्स कर लेते हैं और अगर आपको मारा राइस पे चलिए प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें चैनल पने चै कि अदर subset आप चाक करें देखे सकते मखाने की के तोब तो बादम आदा में है न आएक अगर आपके पास को ट्रेर अगयरा फोस्ना तुम्स कर दो वसकी में इसको मैंने नहीं वाझा ज अनुदतन कशीन गीर आहा देखिए चमत से चारव तरफ से एक सार कर दिया है अब इस पर मने कट लगा लेने हैं ताकि हमारा मिश्रन जम जाए तो इसमें काटने में कोई आसानी हो तो दिखेंगे इस तरह से मैने से चोकोल टुकडों में काट लें आप चाहिए डायमेंड के टुकड़ में भी कार सकत हैं तो हम तैयार है हमारी मखाना की टेश्टी शी बर्फी इसके ओपर लगा दिया मैंने काजू और एक पिस्ता यह ऐसे फटा-फट शे निकल जाएगी दस से पांच मिंटर जम जाते देखिए कितनी टेश्टी और मज़ेदार सी बर्फी बनकर हमारी तैयार हो चुकिए और यह हेल्दी भी अमने इसमें एक बूंद भी घीता इस्तिमाल नहीं किया है और नहीं कोई मावा डाला है अगर आपने एक बार यह बर्फी बना दी तो आपका बार बर बनाने का मन करेगा और हेल्दी तो है इंगे तो अब के लिए वाई मिलते नक्स वीडियों तब तक कि झाल प्याँ प्याँ एक बार नहीं कि अपने एक बार बनाने का मन का मिलते धना है